तो आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ सब्सटेंस के सब्सटेंस क्या होती है या क्या होता है, ठीक है। तो बेसिकली मैंने आपको पहले भी वीडियो लेक्चर्स के अंदर एक बहुत बड़ा कॉन्सेप्चुअल लेक्चर दिया था molecules के बारे में, atoms के बारे में, ठीक है। तो उसको ज़रूर देखिएगा। एंड आपको मुझे, मुझे यकीन है आपको स्कूलों में ऐसा नहीं पढ़ाया गया होगा, ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं दिया होगा। ओनली एंड ओनली molecule क्या ही वीडियो लेक्चर ट्वेंटी मिनट्स का, खाली ये पाँच लेने हैं, बीस मिनट में कॉन्सेप्ट क्लियर किया है मैंने आपका, ठीक है। ट्वेंटी मिनट की ह्यूज टाइम है, ठीक है। सो उसको ज़रूर देखिएगा, ओके। लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। So what is the substance? आपको पता है हमारे इर्द गिर्द, अ, चीज़ें मौजूद हैं, हमारे इर्द गिर्द बहुत सारी सब्सटेंसेस मौजूद हैं, ठीक है। सो, अ, हम अगर अपने आसपास देखें अभी आपके, तो आपके पास चेयर प्रेजेंट है, चेयर, डेस्क, पेन। तो हमारे यहाँ पर मैटर क्या है, सारी की सारी चीज़ें मैटर है। क्यों? क्योंकि इनके पास कुछ ना कोई नॉन मास है, यानी इनका कोई ना कोई मैस है। एंड दूसरी बात, ये जगह घेर रही है, आपकी पेन जगह घेर रही है। तो हमें, मैं आपको बताऊं, मैटर दो टाइप कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक है pure, pure matter, pure substance, pure substance, और दूसरा है मिक्सचर। मिक्सचर आपको पता है, वर्ड आपको सुना सुना भाई, मिलावट कर दी है दूध में, दूध में पानी डाल दिया, मिलावट कर दिया। मिक्सचर मतलब मिलावटी काम, प्योर Substance मीन्स प्योर, ठीक है। तो हमारे यहाँ पर जो मैटर है, चेयर, चेयर क्या है, या तो चेयर क्या हो सकती है, प्योर Substance हो सकती है चेयर, या मिक्सचर है चेयर, ठीक है, या डेस्क प्योर Substance, या डेस्क चेयर वो हमारे पास मिक्सचर है, या पेन मिक्सचर है, या पेन प्योर Substance है। अब हमें नहीं पता क्या है प्योर Substance, क्या है, क्या group of identical particles, group of identical particles, group of same particle, similar particles, similar particle. जैसे हमारे पास है, मैं आपको बताऊं, अ, hydrogen, अ, hydrogen, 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 hydrogen. तो हमारे पास इसका एक गुच्छा मौजूद है गैस का, ठीक है, हमारे पास एक, अ, मौजूद है। तो हम क्या कहेंगे भाई, ये क्या है हमारे पास, ठीक है, हमारे पास क्या है। या आपके पास आयरन है, आयरन की शीट मौजूद है, आयरन की शीट मौजूद है पेपर की तरह, जैसे एल्यूमिनियम फॉइल होती है, जैसे आपके पास मौजूद है। एफ ई, एफ ई, हम आयरन को एफ ई से डिनोट करते हैं, मतलब शो करते हैं एफ ई। तो आप क्या कहोगे, ये मिक्सचर है या एलिमेंट है? ये क्या है, प्योर Substance है, ये Substance है, ओके। ये क्या है, Substance है। क्यों? क्योंकि इनका जो बेसिक यूनिट है वो एक टाइप से बना हुआ है, सिमिलरिटी है। एफ ई सेम है, एफ ई सेम है, एफ ई सेम है, मतलब सारे molecules के साइज, स्ट्रक्चर सेम है, एवरीथिंग is similar to, मतलब ये एक Substance है। अगर मैं आपको बताऊं, आप एक जग लें, जग के अंदर आपने एक जग ले लिया, ठीक है, for example for the sake of simplicity, आसानी के खातिर मैं आपको बताऊं, एक जग, ये गिलास ले लिया, इसके अंदर आपने पानी भर दिया और इसके अंदर शुगर डाल दी, पानी के अंदर पानी, शुगर भी डाल दी, शुगर डाली, वाटर के अंदर शुगर डाल दी, तो वाटर के अंदर अब ये मिक्सचर या सब्सटेंस है। अब एच टू ऑलरेडी प्रेजेंट है, जब आपने एच टू ओ के अंदर शुगर डाल दी, शुगर क्या है, C six H twelve O six है, तो ये सब्सटेंस है। इसमें दो अलग अलग टाइप की चीज़ें आ गई। कैसे, एच टू और सी सिक्स एच टू। अब आप कहोगे ये तो पूरी घुल गई, हमें तो कोई चीज़ टुकड़ा नज़र ही नहीं आ रहा, जैसे बजरी है, बजरी नहीं डिज़ोल्व होती, या कोई पत्थर है वो उसके अंदर पड़ा रहता है, तो इसके अंदर तो ये डिज़ोल्व हो गई, ये नमक डिज़ोल्व हो गया, ये चीज़ डिज़ोल्व हो गई, ठीक है। लेकिन ये मिक्सचर क्यों है, ये तो सब्सटेंस होनी चाहिए ना। लेकिन अब एच टू ओ और C six H twelve O six आपस में डिज़ोल्व हुए हैं, ठीक है। एच टू ओ क्या है, एच टू ओ की साइज़ अलग है and C C H two O की साइज़ अलग है, स्ट्रक्चर अलग है। और दूसरी बात ये कि ये मिक्सचर क्यों, ये क्योंकि केमिकली बॉन्डेड नहीं है। H two O C six H twelve O six का आपस में केमिकली बॉन्डिंग नहीं हुई, तो बगैर केमिकली बॉन्डिंग के हमने मिलावट कर दी है दो चीज़ों की। तो दो चीज़ों की मिलावट को हम क्या कहते हैं, हमारे पास क्या वो होता है, मिक्सचर। अब आप देखें, आपको सवाल आ रहा होगा भाई H two O, H two O भी तो दो चीज़ों की मिलावट है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की, पर ये तो सब्सटेंस है और वो वाली तो, अ, कंपाउंड है। अब ये जो एच और ओ की जो कॉम्बिनेशन है वो केमिकली मिक्सचर है, केमिकली कंबाइंड है आपस में, यानी इन्होंने, यानी इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया है। हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन को शेयर किया है, मतलब ये बनावट कैसे, केमिकल, ये केमिकल कॉम्बिनेशन है, जबकि इस वाले केस के अंदर कोई भी केमिकल कॉम्बिनेशन फॉर्म नहीं हो रही। सो मीन्स के सब्सटेंस क्या है, एक पीस है, प्योर चीज़ है जो कि सिमिलर आइडेंटिकल यूनिट्स का बना हुआ है, मतलब सिमिलरिटी होनी चाहिए वो चीज़ आइडेंटिकल। जैसे वाटर है, वाटर एक क्या है, सब्सटेंस है। वाटर क्या है, सब्सटेंस है। वाटर आपके पास क्या है, सब्सटेंस है। क्यों? वाटर के अंदर आप देखेंगे हर जगह पर आपको एच टू ओ मिलेगा, वाटर के अंदर हर जगह पर आपको एच टू ओ molecules मिलेंगे, ठीक है। अब ये जो सारे एच टू ओ molecules एक बेसिक यूनिट हैं और केमिकली बॉन्डेड हैं। तो एच टू ओ क्या है, एक इसका सारों का साइज, स्ट्रक्चर, शेप सब सेम है, मतलब सिमिलरिटी है यहाँ पर, ठीक है। सो कंपाउंड भी प्योर सब्सटेंसेस होती है, water is a pure substance. क्यों? क्योंकि वहाँ पर बेसिक फंडामेंटल यूनिट है वो है एच टू ओ, ठीक है, ओके। ये बात समझ आइए आपको। सब्सटेंस के सब्सटेंस एक group of similar identical particles है, ठीक है, सिमिलरिटी होनी चाहिए, ठीक है। तो सिर्फ सिमिलर टाइप के molecules atoms जुड़े हुए हैं। जब सिमिलर टाइप के क्या, जब सिमिलर टाइप के सेम टाइप के elements जुड़े हुए ए ए ए ए ए, तो ये प्योर सब्सटेंस बनाते हैं एलिमेंट, ठीक है।
जब डिफरेंट टाइप के atoms जुड़े हुए हैं आपके पास, ए बी सी, ये आपस में जुड़े हुए हैं बहुत सारे, तो ये एक केमिकल Substance बनाते हैं, प्योर Substance बनाते हैं, वो होती है कंपाउंड, ठीक है। ये बात समझ आई? तो बुक के अंदर आप पढ़ें, आप piece of matter in pure form, pure form मतलब अपनी प्योर शक्ल के अंदर, प्योर हालत के अंदर, मतलब सेम आइडेंटिकल हो वो चीज़, उसे कहते हैं Substance, ठीक है। अब पेन आप देखेंगे, पेन Substance नहीं है क्योंकि उसकी निब अलग चीज़ से बनी हुई है, उसके अंदर इंक अलग चीज़ के बनी हुई है, ढक्कन अलग चीज़ का बना हुआ है, ठीक है। Every substance is a fixed composition and specific properties. हर Substance के पास अपनी properties है। composition, composition क्या है? एच टू ओ Substance है भाई, वाटर है, उसके बाद एच टू है, बेसिक फंडामेंटल है। अब इसकी properties क्या है? एच टू ओ के molecule का साइज ये है, पोलर है, तो मतलब एक फिक्स प्रॉपर्टी होगी और उस प्रोपोर्शन के अंदर वो होगा। Every substance has physical and chemical properties, मतलब हर Substance के पास अपनी स्पेसिफिक मखसूस अपनी properties होंगी। कोई भी दो अलग substances, two different substances can not be same, ये वर्ड याद कर लो, two different substances can never be same. जब दो different substances never be same, मतलब जब दो चीज़ें मिल गई तो एक Substance कहलाएंगी। मतलब कोई भी दो substances हैं आपके पास, एक वाटर है, वाटर है और एक है एन ए सी एल, साल्ट है, नमक है, तो दो डिफरेंट टाइप के substances हैं, दोनों में फ़र्क है। हर Substance के पास अपनी physical, unique and chemical properties मौजूद होती हैं, ठीक है। Example of pure substances include tin, sulfur, diamond, water, pure sugar, sucrose, table salt, sodium chloride, NaCl, ठीक है, baking soda, sodium bicarbonate. Substances are elements and compounds. तो substances क्या होते हैं? या तो elements होते हैं या compounds होते हैं। Elements क्यों होते हैं? Elements होमो एटॉमिक molecule से बने हुए होते हैं। Elements क्या होते हैं? होमो होते हैं, सिमिलर टाइप के बेसिक यूनिट से, स्ट्रक्चर से, पार्टिकल से बने हुए होते हैं। और जबकि compounds डिफरेंट टाइप के पार्टिकल से यानी हेट्रो एटॉमिक molecule से, हेट्रो एटॉमिक पार्टिकल से बने हुए होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर कॉन्सेप्ट आ रहा है होमो एंड हेट्रो का, ठीक है। Elements भी substances है, compound भी substances है, बट वो प्योर फॉर्म के अंदर होना चाहिए, उनका basic fundamental properties structure same होनी चाहिए, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये बात समझ आ गई होगी कि क्या चीज़ है, ठीक है। इसका बेसिक सो कॉन्सेप्ट जो है आपको, अ, दिमाग में फिट हो गया होगा कि what is a Substance, एक प्योर फॉर्म ऑफ मैटर, ठीक है। पेन, पेंसिल, कुछ भी ये Substance नहीं है, but the same composition is the Substance, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए bye bye, keep learning and keep exploring. अल्लाह हाफिज़।